So yuwam की इस vocab class में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है और आज हम लोग competitive examination point of view से कुछ अन्य महत्वपूर्ण शब्द लेने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम एक बहुत आसान सा शब्द लेते हैं और उस आसान शब्द से एडवांस्ड लेवल वर्ड्स की ओर बढ़ते चले जाते हैं। ऐसे एडवांस लेवल वर्ड्स जो कि competitive examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये जो high level vocabulary वाले जो वर्ड्स हैं, सामान्य बोलचाल में इनका प्रयोग नहीं होता है, पर अगर आप कोई अच्छा लिटरेचर पढ़ें या हाईली एजुकेटेड लोगों की कोई फॉर्मल टॉक्स सुने तो इन वर्ड्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा तादाद में किया जाता है। तो आज का हमारा शब्द जो है वह शब्द है accuse. और accuse का मतलब जैसा कि आप जानते हैं, किसी पर आरोप लगाना, किसी पर अभियोग लगाना, यानी किसी को दोष मंडना किसी व्यक्ति पर, तो हम लोग उसे accuse करना कहते हैं। एक वीडियो में मैंने आपको कुछ शब्द बताए थे, जैसे कि मान लीजिए एक्विट। तो एक्विट का मीनिंग है कि ऑफिशियली किसी व्यक्ति को दोषी ठहराना या उसका अपराध साबित करना और उसे उसमें इन्वॉल्व साबित करके उसको कहना चाहिए दो, दोषी ठहरा देना, सही सॉरी दोषी ठहरा देने से उसको मुक्त कर देना। तो यहाँ पर तो हुआ दोषी ठहराना, पर एक्विट का मतलब किसी आरोप से मुक्त करना, किसी दोष से उसको बरी कर देना। तो हम लोग एक्विट या एब्जॉल्व, ये शब्द मैं आपको पहले अभी करवा चुका हूं। जैसा कि एक्सोनरेट, ये शब्द इनके अपोजिट वर्ड्स हैं जो ऊपर मैं आपको बता रहा हूं। पर अब हम जो पढ़ रहे हैं accuse, यानी किसी पर आरोप लगना, किसी पर दोष मंडना। charge भी आसान शब्द है, बेसिक लेवल वर्ड है, लेकिन indict करना, impeach करना, incriminate करना, ये तीनों शब्द high level vocabulary के पार्ट हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से महत्वपूर्ण है। जो इनके अपोजिट वर्ड हैं, जैसे एक्विट है, एब्जॉल्व है, एक्सोनरेट है, एक्सकल्पेट है, ये शब्द प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं और इनका अपने आप में लीगल लैंग्वेज में काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए अब इनके डिटेल में इनके यूज देखते हैं। पहला, जैसा कि accuse शब्द आपने देखा हुआ है, accuse ये वर्ब है, ईडी जोड़कर ये पास्ट बना दिया गया। It means to blame, किसी को किसी चीज का दोषी ठहराना, टू ब्लेम समबडी, यानी यहां पर अपन एक तरह से समबडी और कह सकते हैं, टू ब्लेम समबडी।
दूसरा इसका मीनिंग है to charge with a fault और एन ऑफेंस और ए क्राइम, कि किसी व्यक्ति पर किसी अपराध का, किसी क्राइम का आरोप लगाना, दोषारोपण करना, दोषी ठहराना। और इसका नाउन होता है एक्यूजेशन, यानी आरोप, दोषारोपण, अभियोग, यानी ए ब्लेम। अब देखिए इसे कुछ कॉलोकेशन बता रहा हूं कि आप कैसे accuse का यूज करते हैं। जैसे कि accuse somebody of an offence, आप कि किसी पर किसी ऑफेंस का आरोप लगाना। दूसरा है to accuse somebody of something, किसी पर किसी चीज का आरोप लगा देना। accuse द government, सरकार पर आरोप लगाना, या accuse द मीडिया, मीडिया पर आरोप लगाना। Accuse the minister of, minister of यानी किसी मिनिस्टर पर फ्रॉड का आरोप लगाना। accuse समबडी ऑफ लाइंग, किसी पर झूठ का आरोप लगाना। accuse समबडी ऑफ मर्डर और थेफ्ट, किसी पर हत्या या चोरी का आरोप लगाना। तो accuse का मतलब होता है किसी को आरोप लगाना, दोषी ठहराना। charge का मतलब भी अलग अलग है वैसे, हालांकि यहाँ जो हम देखना चाह रहे हैं पहला मीनिंग है टू accuse समवन, अभियोग लगाना या दोषारोपण करना। और इसके अलावा इसका एक मीनिंग और है टू टेक प्राइस, यानी किसी से फी charge करना, किसी का मूल्य charge करना, किसी चीज का शुल्क charge करना। और ऐसे ही जो मोबाइल फोन आप लोग यूज करते हैं उसको बिजली में लगाकर भी charge करते हैं, तो इसका मतलब टू फिल विद इलेक्ट्रिसिटी, उसे इलेक्ट्रिसिटी से भरना, कहने का मतलब charge करना, इलेक्ट्रिसिटी से charge करना। ये इसे कुछ कॉलोकेशन है और इस तरीके के कॉलोकेशन जो हमारी वर्ब की बुक है उसके अंदर बहुत डिटेल में दिए गए हैं। जैसे charge somebody in connection with a crime, कि किसी क्राइम के संबंध में किसी व्यक्ति पर आरोप लगाना, दोषारोप लगाना। Charge somebody with an offence, offence का मतलब ही अपराध, यानी किसी को अपराध का आरोप लगाना। Charge somebody with doing something, जैसे charge somebody with stealing और समथिंग, कुछ काम करने के आरोप लगाना। charge समबडी विद मर्डर, किसी पर हत्या का आरोप लगाना। और बाकी ये जो चीजें हैं ये अलग तरीके से है, जो कहा ना मूल्य लगाना, यानी to charge a high price, उच्च मूल्य लेना, ये आरोप लगाने के लिए है और ये अलग-अलग तरीके से चीजें। इसी में कुछ में हो सकता है बैटरी वगैरह charge करते हैं तो ये एक तरीके से अलग हो गया, ये बैटरी charge करना मतलब इलेक्ट्रिसिटी से उसको भरना। तो तीन मीनिंग इस charge के हैं। charge के बाद जब किसी पर आरोप लगाते हैं तो ध्यान दीजिए यहां पर विद का प्रयोग हुआ, देखिए आप, ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कई बार SSC एग्जामिनेशन में फिल इन दी ब्लैंक पर charge somebody और विद की बजाय कुछ और दे दिया, charge somebody बाई दे दिया, टू दे दिया, तो वह नहीं होगा। यहां पर विद का प्रयोग होगा। Charge somebody with a crime, charge somebody with something, clear. तो इस तरह से charge. अब हम लोग थोड़ा सा high level vocab की तरफ बढ़ते हैं। ये पहला शब्द है impeach. आपने निश्चित रूप से अभी देखा होगा जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे दीपक मिश्रा जी, उनके खिलाफ महाअभियोग लगाने का पार्लियामेंट के अंदर एक प्रस्ताव आया था। तो ऑफिशियली अगर किसी पर किसी चीज का आरोप लगाते हैं तो यह लिखा है देखिए, to officially charge a public official with misconduct और क्राइम। तो अभी दो तीन महीने पहले ही अपोजिशन पार्टीज ने पार्लियामेंट के अंदर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस दीपक मिश्रा जी के खिलाफ महाप्रस्ताव, ये महाभियोग का प्रस्ताव लेकर आए थे। तो वहां पर उन्हें इंपीचमेंट कहते हैं, इसका नाउन होता है इंपीचमेंट, और impeach जो है ये वर्ब है। इंपीचमेंट का मतलब होता है महाअभियोग। जैसा कि सेंटेंस है, the minister was impeached for using public funds improperly, कि मंत्री पर पब्लिक फंड को इम्प्रॉपरली यूज करने का महाअभियोग लगाया गया। Next, members will vote to impeach the president for lying in parliament, कि जो मेंबर्स हैं प्रेसिडेंट पर झूठ बोलना, जो झूठ बोला उसके खिलाफ इंपीचमेंट के लिए वोट करेंगे, वोट टू impeach यानी महाभियोग लगाने के लिए वोट करेंगे। तो इस तरीके से impeach एक ऑफिशियली किसी कहना पब्लिक फिगर है, कोई कर्मचारी है और वो गलत काम अगर करता है तो उसके खिलाफ महाभियोग लाया जाता है। इसका एक मीनिंग और है, to raise doubt about something, किसी चीज के बारे में शंका या शक जाहिर करना या शक करना, जैसा कि do you impeach my motives, क्या आपको मेरे मोटिव्स का मतलब है उद्देश्य पर, मेरे लक्ष्य पर क्या कोई डाउट है, कोई शक है? तो यहां पर इसका सिनोनिम जो हो जाएगा वो डाउट हो जाएगा। इसीलिए देखिए जब आप लोग को एग्जाम में वर्ड्स के सिनोनिम या एंटोनिम्स पूछे जाते हैं तो वहां ऑप्शन देकर आपको जवाब देना चाहिए। अदरवाइज तो impeach का मीनिंग जनरली लोग डाउट कम यूज करते हैं, ये जो महाभियोग लगाते हैं इसका प्रयोग ज्यादा किया जाता है, to charge somebody with something. तो impeach से ही नाउन बन जाता है इंपीचमेंट। बहुत सी वर्ब हैं जिन्हें एम ई एन टी जोड़ने से एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाता है, जैसे एग्री से एग्रीमेंट, अरेंज से अरेंजमेंट। तो यहां पर impeach से इंपीचमेंट। आइए अगला शब्द देखते हैं और यह शब्द आपके सामने indict. First of all let us deal with its pronunciation.
I have seen some of the people pronouncing these words as indict because they see the spelling I N D I C T. In, but its correct pronunciation is indict, not indict. We Indians are generally in habit to pronounce the word as per spelling, but remember, spelling is not the proper guide for pronunciation. अगर आप इन शब्दों का या ऐसे जो बोलचाल में जो शब्द प्रयोग होते हैं कुछ इसके बारे में कुछ रूल्स जानना चाहते हैं तो जो हमारी yuwam की लर्न करेक्ट प्रोनाउंसिएशन की जो बुक है आप इसको स्टडी कीजिए। इसको हमने पांच पार्ट में डिवाइड करके जो डे टू डे लाइफ में जो शब्द अधिकांश लोग गलत बोलते हैं उसको लेकर हमने काफ़ी कुछ सही प्रोनाउंसिएशन इसके अंदर दिया है। तो ये बुक आपको अच्छी अंग्रेजी बोलने में, शब्दों का सही उच्चारण सीखने में बहुत उपयोगी साबित होगी। अब देखिए मीनिंग इस indict का क्या है। ये वर्ब है और ये ऑफ ए लॉ कोर्ट में यानी कोर्ट वगैरह में इसका प्रयोग ज़्यादा, यानी इसका लीगल लीगल यूज ज़्यादा है। जैसे एडवोकेट्स हैं, जो जस्टिस हैं, वो इसका यूज ज़्यादा करते हैं। जैसे और मीनिंग है to accuse somebody officially of a crime, कि आधिकारिक तौर पर किसी व्यक्ति पर कोई आरोप लगाना, इल्जाम लगाना, अभियोग लगाना, यानी एक तरीके से उसे अपराधी साबित कर देने से मतलब होता है indict. तो हिंदी में है अभियोग लगाना, दोष लगाना, इल्जाम या आरोप लगाना। और ध्यान दीजिए जो शब्द मैंने एक अलग वीडियो में बताए हैं, जैसा कि एक्विट, तो एक्विट का मतलब होता है दोष मुक्त करना, आरोप से बरी कर देना। एक्विट, एब्जॉल्व, ध्यान दीजिए ये बहुत अच्छे शब्द हैं। एक्सोनरेट, ये इनके एंटोनिम्स है। एक्सकल्पेट, तो ये शब्द इस indict के अपोजिट है, एंटोनिम है इसके। Indict के सिनोनिम में impeach कह सकते हैं आप लोग, क्लियर। और अगला एक शब्द और जो कि इस accuse का सिमिलर वर्ड है, यह incriminate. Incriminate, स्पेलिंग ध्यान से देखिए, और इसका मीनिंग है to cause someone to appear guilty और responsible for something wrong और इलीगल, कि कुछ ऐसा करना कि कोई व्यक्ति गिल्टी मालूम पड़े या फिर किसी गलत या अनैतिक काम के लिए जिम्मेदार मालूम पड़े। तो यहां पर ऑफिशियली आरोप नहीं लगाया गया है, एक तरह से कोई हो सकता है किसी को अपराध में लपेटने की साजिश भी हो, या फिर किसी एविडेंस के आधार पर, किसी तथ्य के आधार पर किसी व्यक्ति को उसका दोषी ठहरा देना। हिंदी में अभियोग या दोष लगाना, किसी अन्य को अभियोग में शामिल करना, ये साजिश भी हो सकता है कि अगर कोई अपराध हुआ, कोई अभियोग हुआ, तो उसमें किसी अन्य व्यक्ति को इम्प्लीकेट कर लेना, उसको इन्वॉल्व करना, यानी उस व्यक्ति को भी उस अपराध में लपेट लेना। अब सेंटेंस देखिए, Vital evidence found at the crime scene, यानी जो वाइटल एविडेंस का मतलब है यहाँ पर तथ्य, जो एविडेंस मिले कहाँ पर, found at the scene of, at the scene, crime scene, यानी जो अपराध की जो जगह थी, found at the crime scene incriminates the defendant, जो बचाव पक्ष था उसको अभियोग में दोष लगा रहा है या वो साबित कर रहा है कि वो दोषी है। सो incriminates, चूंकि यहाँ पर एविडेंस एक अनकाउंटेबल नाउन के रूप में यूज हुआ है और सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पर incriminate में ये एस जोड़ा गया है, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल के अकॉर्डिंग सही है। ये फाउंड यहाँ पर पास्ट पार्टिसिपल के रूप में यूज किया है, यानी evidence found at the crime scene, यानी क्राइम सीन पर पाए गए वाइटल एविडेंस ने डिफेंडेंट को incriminate कर दिया, यानी दोषी साबित कर दिया या करता है। तो इस तरीके से incriminate एक अच्छा शब्द आपने देखा कि किस तरीके से इसका प्रयोग किया जाता है। तो ध्यान दीजिए, अब मैं फिर एक बार के लिए रिपीट कर दूं कि जो yuwam की जो vocab की class है, हम एक आसान सा शब्द लेते हैं, जैसा कि आज का हमारा शब्द था accuse, और या फिर charge समबडी विद समथिंग, क्योंकि charge with somebody with a crime, charge हम लोग इलेक्ट्रिसिटी मोबाइल वगैरह में भरते हैं उसके लिए भी कहते हैं, कोई फी या प्राइस charge करते हैं वो भी कहते हैं, पर आरोप भी लगाते हैं। आरोप जब लगाएंगे तो जनरली इसका विद का प्रयोग होता है। इसके एडवांस लेवल वर्ड्स की तरह मैं आपको लेकर गया था, जैसे impeach करना, indict करना, incriminate करना। इनके अपोजिट वर्ड्स मैंने बताया था एक्विट, एक्सकल्पेट, एक्सोनरेट, एब्जॉल्व, यानी वहां पर दोष मुक्त कर दिया गया और यहां पर दोष लगा दिया गया। इस तरीके के वीडियोस हम yuwam का जो हमारा ऑफिशियल YouTube चैनल है yuwam gurukul, इस yuwam gurukul पर समय समय पर हम vocab और grammar के रूल्स, साथ ही रीजनिंग और अर्थमेटिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर हम लोग वीडियोस अपलोड करते हैं। आप हमारे ऑफिशियल YouTube yuwam gurukul को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको भविष्य में भी मिलते रहें। और अगर ये वीडियोस अगर आपके लिए लाभप्रद हैं तो आप अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कीजिएगा। Okay, thank you very much, have a nice day.